अस्सलाम अलैकुम दोस्तों, welcome to my channel urdunovelworld। अगर आपको हमारी वीडियोस अच्छी लगें तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारी वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें। शुक्रिया। चलिए novel शुरू करते हैं। novel का नाम है Nirali Mohabbat। आज वो अपनी माँ के लिए शॉपिंग करने आया था। इनकी जिंदगी में था ही कौन, बस वो और उसकी माँ ही तो रहती थे। लेकिन इसके बाबा बहुत अमीर थे और उनकी ही इनायत थी कि वो इनके जाने के बाद भी अच्छा खा और पी रहे थे। वो खुद किया था छह फुट लंबा चौड़ी जसामत का मालिक, काली गहरी आंखें और उन पर लगे कमजोर नजर के ग्लासेस तो उसे सबसे अलग बनाते थे। ब्लैक पेंट और साथ व्हाइट शर्ट पहने वो अपनी माँ को तो शहजादा लगा था, जबकि इसके दोस्तों और बाकी सबकी नजरों में वो चंपो था, माँ का लाडला जिसने अभी तक माँ के पलों को पकड़ कर रखा हुआ था। कहा जाना है कि क्या खाना है, क्या पहनना है, हत्ता कि हर चीज ही शर्मिला बेगम ने पसंद करनी होती थी और ये इसकी ख्वाहिश होती थी। जबकि अब तो उन्होंने भी कह दिया था कि खुद जाकर अपनी पसंद से कपड़े ले लिया करो, लेकिन वो कहा मानता था, था कहता था मामा आप आप ही हमेशा से सब कुछ लेती आई हैं तो अब उगे भी आप ही लेनेगी, मुझे आपकी पसंद ही पसंद है। और यहाँ इकर वो खुद भी पिघल जाती थी, आखिर इनका बेटा इतना फर्मबदार है तो बहू भी वो अपनों पसंद की चांद सी ही लाएगी। वो खुद भी तो कमजोर दिल का मालिक था, अगर पढ़ रहा होता और कोई इकर गुब्बारा भी इसके करीब फाड़ देता तो वो डर कर स्कूल ही ना जाता, कुछ दिन बिस्तर पर ही रहता। वो था बहुत ही कमजोर दिल का मालिक। दीशाब एक बहुत ही शरीफ पर मासूम लड़का था। अलिफामबाय वो कर चुका था, अपनी पढ़ाई के लिए उसे अमेरिका भी जाना पड़ा था और इस टाइम वो किसी दुल्हन की तरह अपनी माँ से लिपट कर रोया था। scholarship आई थी इसकी तो जाना तो था ही, क्योंकि माँ की ख्वाहिश थी। और आज दीशाब इसीलिए बाजार आया था कि अपनी मामा को सरप्राइज गिफ्ट दे सके। लेकिन इसके दोस्त मिल गए जो कि थे सदा के भूखे, इसे देखते ही करीबी रेस्टोरेंट ले गए और अपनी ही पेट पूजा करने लगे। नवाल ब्राउन आंखों वाली हसीना, पंखड़ियों जैसे लब, गोरी सफेद रंगत, शोल्डर तक अति बाल, वो मुकम्मल हसन का पैकर थी। और उसके कपड़े ब्लैक ही जीन्स और ब्लैक ही शर्ट पहने वो गजब ढा रही थी। लेकिन मजाल किसी की जो इसकी तरफ आंख भी उठाकर देख ले। नवाल कोई आम लड़की नहीं थी, वो अपने गांव की गुंडी थी। शाजिया बेगम का कोई भी बेटा नहीं था, इनकी एक ही औलाद थी और वो थी तो पढ़ी लिखी, लेकिन बोली इसकी वही थी गांव के लोगों जैसी थी।
गांव के लोग तो डर कर भागते थे दूर इससे, लेकिन इसकी मां को इसके लिए रिश्ता की तलाश थी, जबकि उसे तो कोई दबोसा लड़का चाहिए था ताकि बाकियों की तरह इस पर भी अपना रोब झाड़ सके, ना कि इसकी सुने। खैर सुनने वाली तो वो थी नहीं, अच्छे अच्छों के छक्के छड़ा देती थी। और आज वो शहर आई थी, अब कोई लड़का तो था नहीं जो ये सब काम भी देखता, तो उसे ही करना होते थे ये सब काम भी, और बचपन से कर करके वो आदी हो गई थी। नवाल अपने आदमियों के साथ इसके रेस्टोरेंट में दाखिल हुई थी और अपनी गिन वहां इसके मैनेजर पर तान गई। अबे वो किसी खोए हुए सके की औलाद, चल जल्दी से अपने मालिक को बिला वारना, ये जो मेरा खोका है ना बहुत दिनों से भूखा है, इसकी सारी गोलियां तेरे भेजे में उतार दूंगी। रेस्टोरेंट में तो हर तरफ अफरा तफरी फैल गई थी कि शोर सुनकर उसने एक फायर खोला था। अबे क्या है बे, तुम लोग पढ़े लिखे जाहिल हो क्या, दुख नहीं रहा, अपन की मीटिंग चल रही है। और मीटिंग के दरमियान नो डिस्टर्बेंस आई समझ गिन को सब की तरफ घूमती हुए इसने इन सब की अक्ल में इजाफा किया था, जबकि सब इस लड़की के रूप में गंडी को और उसके हाथ में मौजूद खोखा बकौल उसके डरते हुए देख रहे थे। इतने में रेस्टोरेंट का मालिक भी आ गया। हाँ बे, तो हमसे जमीन लेकर इस पर फसल उगाकर और इसे खाकर तो जमीन बेच रहा है, बता वारना ये सारी की सारी तुझ पर खाली कर दूंगी तो तो जानता ही ना मुझे, मैं मलिका हूं गांव की, फिर भी तूने ये गुस्ताखी की, अब सजा के लिए तैयार हो जा साले। कहने की साथ ही इसने अपनी गिन लोड की वर और उसकी कनपटी पर तान दी, जबकि कि अपनी जान को मुश्किल में देखते वो जल्दी सी बोला, माफ मुआफ कर दो मलिका, मुझसे गलती हो गई, मैं वो जमीन अभी इसी वक्त देने को तैयार हूं। ये हुई ना बात, वो बशीर किया देख रहा है, आजा कागज कलम लेकर चल अब जल्दी से सीन साइन कर अपनी गिन को उसकी कनपटी पर रखते वहां पे दबाव देते कहा था। जबकि वो दौर बैठा कांप रहा था। आज से पहले इसने लड़कियों को बेबस ही देखा था, आज ये नया रूप तो उसे कांपने पर मजबूर कर गया था। जब का सीन करवाने के बाद वो भर जा ही रही थी कि इसकी नजर इस कांपते वजूद पर पड़ी वर वो एड़ियों के बिल मुड़ी थी इसकी तरफ पर जाकर उसके सर पर खड़ी हो गई। वाह बे क्या चिकना माल है तो तो इसके चारों तरफ घूमते हुए वो अपने हाथ में मौजूद गिन को इसकी तरफ करते हुए बोली। जबकि इसकी बात सुनकर उसे इतना खौफ नहीं आया था जितना इसकी गिन देखकर वो डर गया था। वर थर थर कांपने लगा था, जबकि इसके दोस्त आराम से साइड पर हो गए थे। वो फरी का खाना खाने आए थे ना कि गोली, इसलिए पीछे होकर अपने दोस्त को इस शेरनी के सामने यूं कांपता देखने लगे। यार आज तो ये गया, पहले ही कमजोर दिल का है वर ऊपर से वो गंडी, चल उन अल्लाह ही पढ़ ले आज इस पर। अबे चिकने क्या खाता है तो? हाँ इतनी तो मैं गोरी नहीं, जीत तो गोरा वर चिकना है, अबे शर्मा ना बता भी। वो उसके पास ही टेबल पर बैठ गई थी और इससे इसकी खूबसूरती का राज पूछने लगी। इसी ये लड़का आयूं कहे कि पटाखा अपने लिए पसंद उगा था।
अबे बोल ना, मेरे को तेरी आवाज एच भी सुनने का है। वो क्या ही ना मैं हर चीज दला भाल कर लेती है, अगर खराब हो गई तो। लेकिन ये तो अपन की जिंदगी एच का ही मामला है, चल बताना। जबकि इससे तो कुछ बोला भी नहीं जीम रहा था। बहुत मुश्किल से अल्फाज जमा करके वो गोया हुआ, मम, मेरी मामा को जो पसंद होता है वही खा खाता हूं, पर वो मेरी पसंद का ही सब बन बनाती है। अरे वाह वाह, इसका मतलब है सासू अम्मा की मेहनत का कमाल है, जो तो इतन चिकना है। सास का ए का क्या मतलब है? अबे सब कुछ किया, एक एच ईद में करने का इरादा है क्या? चल अगली बार फिर मिलेंगे, अभी अपन को थोड़ी जल्दी है, यल दो जगह वर भी जाना ही लोगों का दिमाग ट्रैक पर लाने के लिए। और अब जब मैं तेरे से मिलेगी ना तो तो हमेशा के लिए अपन का हो जाएगा, और ये गिरनती है अपन की। चल अब तो भी फूट उधर से, और आइंदा उन चूजों के साथ न घूमना, वरना मेरा अगला टारगेट ये होंगे। अपनी बात कहते ही वो जैसे तनफन करती आई थी वैसे ही खारजी दरवाजे की तरफ बढ़ी, लेकिन जाते हुए फिर मुड़ी थी और पूछा था, आजा तुझे लिफ्ट दे दूं? नहीं नहीं, मैं खुद चला जाऊंगा, मेरी मामा मेरा वेट कर रही होंगी। कहते ही वो दूसरे गेट से बाहर भागा था। अरे डर गया अपन का वो। कहते साथ ही वो कहकहा लगाती अपने गार्ड्स के हमरा बाहर चली गई। नवाल ने घर आती ही सबसे पहले अपने खास बंदे को बुलाया था अपने पास। बशीर कहाँ मर गया है तो हाँ कब से आवाज दे रही हूं। शरीफा जा जाकर अपने खसम को बिला, कहाँ मर गया है, जल्दी बिला, वरना इसका फैसला मेरी रानी गिन करेगी। जी जी सरकार। इसी वक्त बशीर किसी बोतल के जिन की तरह नाजिल हुआ था। मुआफ करना सरकार, वो मैं गुस्ल खाने में था। तो ना सुधरी काम के वक्त तुझे दो नंबर आ जाता है, और वो गुस्ल खाना नहीं बातेरा अलिफ अलिफम है। तुझे कब अक्ल आएगी, मैं तो सीखा सीखा कर ही बुढ़ी हो जाऊगी। चल छोड़ उन बातों को और सुन जो पटाखा अभी मैं देख कर आई हूं। मेरा राजा, हाय, मुझे कल तक इसकी सारी मालूमात चाहिए, इसकी हर बात किधर रहता किया करता, और हाँ कोई गुड़बड़ नहीं होनी चाहिए, समझा? अगर कुछ रह गया तो गया तो समझा? जी जी सरकार। चल अब शक्ल गुम कर अपनी। जबकि खुद अपनी मां के कमरे में गई। हाय मेरी हीरोइन कैसी है, तेरे लिए एक सरप्राइज है, कल का इंतजार कर तो भी खुश हो जाएगी।
कब सुधरोगी तुम बेटा, ये जबान छोड़ दो, अब ऐसे कौन करेगा तुमसे शादी, कोई शरीफ लड़का तो कभी नहीं करेगा जैसी तुम्हारी बोली और पहनावा है। आरी ओ मेरी हीरोइन, दुनिया बहुत तेज है और इससे भी ज्यादा तेरी ये छेवरी तेज है। ऐसा मस्त माल होगा मेरा कि तो भी रश्क करेगी मेरी किस्मत पर। कहकहा लगाते हुए वो शाजिया बेगम के गाल पर एक पप्पी देती अपने कमरे में चली गई। पीछे शाजिया बेगम अपना सर थाम कर बैठ गई थी कि मजबूरी में उन्होंने अपनी बेटी को यहाँ उन कामों में मुलव्वस करवाया था, लेकिन नवाल ने तो उसे ही अपनी जिंदगी मान लिया था और अब वो पत्ता नहीं किया करने वाली थी। शाजिया बेगम तो बस इसके लिए और उसके अच्छे नसीबों की दुआ मांगने लगी, पर यही शायद कबूलियत का वक्त था। इसका नसीब तो अच्छा हो जाना था, लेकिन इसकी जिंदगी में आने वाले की कोई खबर नहीं थी। देशाब जो कि कल के वाक़े के बाद घर पर ही था, काफी हद तक खुद को कंपोज करता बाहर जाने की तैयारी कर रहा था, क्योंकि इसके दोस्तों ने आज फिर उसकी जेब खाली करवाने का फैसला किया था और दीशाब वो इनकी बातों में आ भी गया था और अपना वही हमेशा का स्टाइल बालों में तेल लगाए और कंघी किए इनको एक तरफ किए वो आमना बेगम को चांद का टुकड़ा लगा था। आमना बेगम खुद तो पड़ोसी के घर चली गई, जबकि अदशाब अभी घर से बाहर निकलता के एक साथ इतने सारे लोग इकट्ठे इसके घर में दाखिल हुए और इसे सोचना का मौका दिए बगैर अपने साथ जीप में डाल कर ले गए। पर वो उन सब से डर कर एक कोने में बैठ गया, किसी का क्या भरोसा कि कोई गुस्सा होकर गोली ही ना चला दे। वो उसे एक खंडर नुमा बिल्डिंग में ले गए, जबकि दीशाब की आंखों पर पट्टी बंधी हुई थी। वर उसे रादरी से होते हुए एक कमरे में ले जाकर बड़ी इज्जत वर एहतराम के साथ बैठा दिया और जो कपड़े इसके लिए लाए थे वो उसे दिए और कहा कि अगर अपनी मां की और अपनी जान प्यारी है तो जल्दी से ये कपड़े पहनकर बाहर आओ। जबकि ये सुनने की देर थी कि वो फौरन से कपड़े चेंज करने चला गया, जबकि वो हैरान था कि वो लोग क्यों इसे यहां लाए हैं और अब इसके साथ क्या करने वाले हैं। नवाल ने अपने आदमी की मदद से दीशाब की सारी इंफॉर्मेशन निकाल दी थी। इसके दिमाग में क्या चल रहा था ये किसी को पता नहीं था। और आज सुबह उसने बशीर को कहकर उसे घर से उठवा लिया था और आज वो अपनी जिंदगी का सबसे अच्छा काम बकौल उसके करने जा रही थी। जब उसके फोन पर कॉल आई थी। हाँ बोल बशीर। हाँ काम हो गया, चल। अपन भी आ रही है। अपन कोई इडानानस थोड़ी है जो पहले आएगी। Late entry is great entry. Bubble चबाते हुए इसने एक कहकहा लगाया और अपने दबंग स्टाइल में लैंड क्रूज में बैठती वो गाड़ी को फुल स्पीड उड़ाती अपने चिकने के पास जा रही थी।
जहां इसका दिल कर रहा था कि इसके पर होते तो उड़कर चली जाती। वहां पर जाते ही वो बड़ी शान व शौकत से अपनी गाड़ी से निकली और लड़कियों की तरह लहरा और बिलखा कर चलने की नाकाम कोशिश करने लगी, और जब कोशिश करने के बावजूद भी न चल सकी तो उधर उधर देखती अपनी ही वुंडों वाली चाल बड़े तफाखुर से चलती अंदर दाखिल हुई, जहां इसका चिकना पहले ही मौजूद था। से देखते ही बेअख्तियार उसके मुंह से निकला, जे नसीब, आज तो तो गजब ढा रहा है, हाय हाय कहीं ये दिल बेकाबू ना हो जाए। लोफराना अंदाज में एक हाथ दिल पर रखे गोया हुई, चल मौलवी स्टार्ट कर अपन का विया, मतलब निकाह। और मौलवी ने भी हुक्म मिलते ही निकाह शुरू करवा दिया। नवाल अली वलद अदनान अली आपको दीशाब अहमद वलद अरसलान अहमद के निकाह में हक महर पचास लाख सिक्का राइज अलवक्त दिया जाता है, क्या आपको कबूल है? नवाल से जब पूछा गया तो झट से जवाब हाजिर था, अपन को तो ये चिकना हर हाल में कबूल है, कबूल है, कबूल है। इसके बाद मौलवी साहिब दीशाब से गोया हुए, दीशाब अहमद वलद अरसलान अहमद आपको नवाल अली वलद अदनान अली के निकाह में हक महर अपनी जान के एवज दिया जाता है, क्या आपको कबूल है? मौलवी की आवाज़ थी अगोया कोई बॉम्ब था जो दीशाब पर फूटने वाला था, मतलब अपनी जान के एवज निकाह। कौन करता है ऐसे निकाह? वो परेशान सा अपने माथे से पसीना साफ करने लगा। बोलने के साथ ही मौलवी ने हैरान नजरों से नवाल की तरफ देखा था, जैसे पूछ रहा हो कि ये क्या है। लेकिन नवाल के हाथ में मौजूद गिन खोखा रानी देखकर उसने अपने अल्फाज अपने मुंह में रखना ही बेहतर जाना और फिर से गोया हुआ, क्या आपको ये निकाह कबूल है? जबकि वो परेशान सा सबका मुंह देखे जा रहा था, जो दस लोग इस पर बंदूकी ताने खड़े थे। जब नवाल ने इसके चेहरे पर सवाल देख तो खुद ही बोल पड़ी, देख बीड़ो, अब ये ना हो बाद में तो मकर जाए या तेरी माँ ना माने तो अपन का ये सब इतनी मेहनत और टाइम तो खोटी गया ना, इसलिए हक महर में तेरी जान लिखवाया है, ताकि अगर तो अपन से दूर जाना भी चाहे तो सीधा ऊपर जाए। सही है कि नहीं बोलो? सब लोग अपने अक्लमंदी वाले कारनामे पर सबसे राय लेना चाहिए और किसमें हिम्मत थी जो नवाल अली को गलत कह सके। तो सब ने इसकी हाँ में हाँ मलाई थी, जबकि नवाल खुद एक तरफ अपनी इसी ड्रेसिंग ब्लैक जीन्स और ब्लैक ही शर्ट में मलबूस थी और इमरजेंसी के तौर पर उसने इसी ड्रेस के ऊपर रेड लहंगा पहना हुआ था। अपने चेहरे पर दिलकश मुस्कुराहट सजाए वो दीशाब को देखने में मसरूफ थी, जिसे वो इसके घर से उठाकर लाए थे और इमरजेंसी शेरवानी पहनाए अब बंदूकों की नोक पर इससे निकाह पड़वा रहे थे। आप ऐसा क्यों कर रही हैं? ऐसा मत करें मीम, मैंने की बिगाड़ा है आपका?
हाय कमबख्त, तो नहीं तो बिगाड़ा है सब अपन के इस दिल का, इस दिल की लो बैटरी तो तुझे इस दिन पहली बार देखकर ही चार्ज हो गई थी। नवाल अपने दिल पर हाथ रखे घूंघट को जरा सा उठाए गोया हुई थी और दीशाब को देखकर अपनी एक आंख दबाई थी। यार जल्दी करो, मेरे से ये थान नहीं संभाला जा रहा। चली मौलवी सरकार अपन को गुस्सा दिलाना है। देख मेरे गुस्से का कोई भरोसा नहीं, कुछ भी कर जाती है मैं गुस्से में, इसलिए भलाई इसी में है, जल्दी कर तो। नवाल जो कि अब जिच आ गई थी इस तरह की ड्रेसिंग से फौरन से सबको एक साथ धमकी दे डाली और उसकी धमकी कारगर भी साबित हुई थी। मौलवी ने निकाह पढ़वाना शुरू करवा दिया और दीशाब सदा का डरपोक मरता क्या ना करता। चुपचाप निकाह नामा पर दस्तखत किए अपनी पूरी जिंदगी इस गांव की मलिका वुंडी के नाम कर चुका था। जबकि निकाह होते ही नवाल और उसके आदमियों ने दिल खोलकर फायरिंग खोल दी। निकाह के बाद दीशाब एक जगह परेशान होकर बैठ गया कि अब वो क्या करेगा, क्योंकि इसकी मां ने तो कितने ख्वाब देखे थे इसकी शादी के, जब उन्हें पत्ता लगा तो किया होगा। इसकी शक्ल पूरी रोने वाली हो गई थी। जब नवाल बड़े मजे से इसके पास आई और शर्माने की नाकाम अदाकारी करती इसका खून मजीद जला गई। ओए मेरे सया, चल पकड़ ले मेरी बाहें और अचल तुझे मैं ले चिल्लों अपनी ख्वाबों की दुनिया में। की क्या मतलब अपनी दुनिया? क्या की की कर रहा है? क्या तुझे भी वो इंग्लिश सॉन्ग पसंद है? की की डा यू लो मैं, वो गाना ऐसे है की की डब यू लो मी। देख तो समझ गया अपन के अल्फाज बेशक गलत थे फिर भी, इसीलिए तो अपन ने तुझसे शादी प्रोग्राम करके तुझे हमेशा के लिए अपन के नाम कर लिया है। है ना झकिस आइडिया। वर रही बात कर घर जाने की तो तूने तो अपन को अगवा करके निकाह नहीं किया ना, अगर तो करता तो भी अपन तुझे ही अपने साथ अपन के एच घर लेकर जाने वाली थी। अपन ने अपनी हीरोइन बोले तो अपन को इस दुनिया में लाने वाली अपन की जन्नत को सरप्राइज जो देना है। लेकिन शादी के बाद तो लड़की अपने हस्बैंड के घर जाती है ना आई मैन मियाँ के घर। देख अपन का शादी कोई नॉर्मल शादी तो है नहीं, तो खुद को ही देख ले। अब तेरे करने वाले सारे काम अपन ने किए वर अपन के तो ने मैंने कौन सा आपका काम किया है। अबे बेदाई पर लड़की रोती है वर उधर देख तो रोती सूरत बनाकर बैठा है। और तो और लड़की ये ये अप अप करती है वो एच भी तो कर रहा है। दिल खुश कर दिया है वैसे तो ने, क्योंकि अपन को तो रोना आ नहीं रहा। अपन का दिल कर रहा है कि अपन भंगड़ा डाले, लेकिन क्या है ना नई नई दुल्हन ऐसे अच्छी नहीं लगेगी। जब इतन कर लिया है तो भंगड़ा भी डाल ही लो। दीशाब ने गुस्सा से दांत पिसते हुए कहा। लेकिन इसके कहने की देर थी कि नवाल सचमुच में उठकर भंगड़ा करने लगी। यारो अपन ने बिल्कुल सही माल चना है। कितनी फिक्र है चिकने को अपन की, कहता है दिल कर रहा तो करो जो करना।
जबकि दीशाब अपना सर पकड़कर बैठ गया और ठीक पंद्रह मिनट बाद दीशाब रुखसत होकर नवाल की शेरनी हवेली पहुंचा। लेकिन पूरे रास्ते थोड़ी देर के लिए भी नवाल के गार्ड्स ने फायरिंग नहीं रोकी थी। और तो और वो जहां से भी गुजरती सब इसके एहतराम में खड़े हो जाते। ये देखकर दीशाब भी हैरान था, फिर सोचा उन पर भी ऐसे ही हुक्म चलाती होगी। अल्लुए अल्लुए करके वो हवेली पहुंचा और वहां एक वर मुसीबत तैयार थी। जब नवाल की अम्मा ने देखा तो हैरान ही रह गई। उन्हें सिर्फ इस काम की उम्मीद नहीं थी नवाल से, लेकिन इसने ये भी कर दिखाया था। आखिर को इनकी सरफरी बेटी थी, इससे किसी भी चीज की उम्मीद की जा सकती थी। वर ये आज इसकी माँ को भी पता चल गया था। चल अब रात हो गई है, अब सोने का टीम है, चल मेरे चिकने कमरे में चले। आंख दबाकर कहते हुए वो दीशाब को लेकर जाने लगी, जो कि इसकी माँ के सामने खोमखा शर्मिंदा हो गया था नवाल की हरकत पर। जबकि शाजिया बेगम खुद फौरन से इनको अपने कमरे में जाने का कहकर खुद भी चली गई। थोड़ी देर और रोकती तो कोई भरोसा नहीं था कि वो इनके सामने ही क्या कुछ कर देती। चल बीड़ो, अब किसका वट कर रहा है, चल चली। इसे बाजू से पकड़ती वो सीढ़ियां चढ़ती इसे कमरे के बाहर खड़ा करके खुद इसके उगे हाथ फैलाकर खड़ी हो गई। जबकि दीशाब फिर से टिकटिकी बांधे इसे दुखने लगा कि अब क्या बाकी रह गया है। देख चिकने, अब अपन का कोई छोटा भाई या मेरे जैसी शेरनी तो है नहीं जो तुझसे ये दरवाजे पर रोकने की रस्म करे और मेरे को कुछ भी गलत नहीं मांगता है, इसलिए शादी पूरे रिवाज से और रस्मों से ही होगी ना। अब चल रस्म पूरी कर और मेरा नेक दे। मुझे क्या ख्वाब आया था कि अगवा होकर मेरी शादी होने वाली ही जो मैं तैयारी से अता अपन के, मेरा मतलब है कि मेरे पास नहीं है कुछ भी अभी। हिमम चल कोई गिल नहीं, जैसे बाकी सब रस्में एक दूसरे की की हैं या भी अपन कर लेती है। नूरी ओ वो नूरी उधर आ। नवाल ने लहंगा के नीचे से अपनी पैंट में से पचास हजार की गड्डी निकाली और दीशा पर से वार कर नूरी को दी और कहा, ये अपन के खून पसीना की कमाई है, इसको शॉपिंग में ना उड़ाना, अपनी छह बिक्री को पढ़ाना ताकि अपन के माफक कामयाब हो सके। जी जी सरकार, बहुत मेहरबानी आपकी। मैं अभी अपनी बेटी को पढ़ाना चाहती हूं, लेकिन पैसे ना होने की वजह से कह नहीं सकी। अपन ली नजर हर जगह रहती है, अपन को मालूम है, तभी तुझे दिया है ये ढोकड़ा। चल अब अपनी शक्ल गुम कर। जबकि दीशाब खामोशी से सारी करवाई देख रहा था। कमरे में दाखिल होते ही गोया हुआ, शादी तो हो चुकी है, अब मुझे जिन दो ताकि अपनी मां को तो बता सकूं। अबे चिकने, अब तो अपन का बन गया हो तो तेरी मां भी तो अपन की मां हुई ना, वो भी बस आने वाली है। अब तुम दोनों यही रहोगे, वर रात हो गए हैं, वो तो अति ही मेरी जन्नत से पूछेगी वर वो समझा देगी कि आज अपन लोगों की पहली रात है तो डिस्टर्ब ना करे। अब तो चल आजा, आखिरी रस्म अभी बाकी है।
अपनी माँ का सुनकर वैसे ही परेशान था और जब आखिरी रस्म का सुना तो एक बार फिर हैरान होकर अपनी थोड़ी देर पहले की बीवी की तरफ मुड़ा, लेकिन देखकर हैरान रह गया कि का वो इसके सामने ही अपना लहंगा उतार चुकी थी। शुक्र था कि इसने जीन्स पहनी हुई थी, लेकिन इसके बावजूद भी दीशाब ने मुंह मोड़ लिया था। ओए अपन के साइया अपन के सर का ताज, और यार अब और तो अपन को नहीं आता, लेकिन चिकने तेरे लिए अपन सीख लेगी सब। चल आजा अब आखिरी रस्म कर ले। कौन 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 सी रस्म? अबे यार तो डरता क्यों है, मैं तेरी बीवी है, कोई चौड़ियल थोड़ी है जो तुझे खा जाएगी। इससे कम भी नहीं हो। क्या क्या कहा? मैंने कहा मैं उगा लो। दीशाब उसके पास जाकर बेड पर बैठ गया। नवाल ने पास पड़ी चुनरी उठाई वर घूंघट करके बैठ गई और अपना एक हाथ इसके उगे किया। मतलब साफ था मुन्ह दिखाई दो। दीशाब का बस चलता तो इसका क्या अपनी ही शक्ल उसे कभी ना दिखाता, लेकिन फिलहाल तो फंस चुका था। देखो, दीशाब को तब इसका नाम भी नहीं पता था। अब क्या कहता? तो अपन को नवाल कह सकता है, अपन का नाम है नवाल, तुझे भूल गया ना मौलवी ने बताया एच भी था, लेकिन कोई नहीं, पहली गलती मुआफ। ओके देखो नवाल, हमारी शादी ऐसी सिचुएशन में हुई है कि मुझे भी अब तक यकीन नहीं आ रहा कि मेरी शादी हो गई है। तो मुन्ह दिखाई का तोहफा कहाँ से ला? वर इससे बढ़कर किया चाहिए आपको कि मेरी जिंदगी ही आपके नाम हो गई है। बात तो तेरी एक सौ सौ टका सही है, लेकिन रस्म भी तो करनी है ना, तो चल ये चुनरी तो ओढ़े कर बैठ, जब तेरे सारे काम अपन कर चुकी ही तो ये खुशी खुशी करेगी। और अब दीशाब घूंघट निकाल कर बैठा हुआ था वर सोच रहा था कहा फंस गया, ये दिन भी देखना बाकी था। एक दिन में वो क्या से क्या हो गया था कि इतने में नवाल ने इसका जरा सा घूंघट उठाया और अपना हाथ अपने होंठों पर ले जाकर एक फलाइनक पप्पी दे डाली और इतना ही नहीं अपने दोनों हाथ अपने मुंह में डालकर लूफरों की तरह सीटी भी बजा डाली। किस्म से यार तो तो बड़ा ही चिकना है, दिल कर रहा है एक चूमा ले ही लूं, लेकिन पहले तोहफा। उसने एक बहुत ही प्यारी और नफीस सी चांदी की अंगूठी दीशाब को पहनाई थी, जिसके ऊपर एक बहुत ही खूबसूरत नगीना जड़ा हुआ था और एक साइड पर नवाल के नाम का पहला हर्फ एन जबकि दूसरी साइड पर दीशाब के नाम का पहला हर्फ डी लिखा गया था। अंगूठी देखकर उसे यकीन ही न आया कि ये नवाल की पसंद है, क्योंकि वो वाकई में बहुत खूबसूरत थी और काबिल तारीफ थी। कैसा लगा? बहुत खूबसूरत। वर ये पहली बार थी जब इसने नवाल से मुस्करा कर बात की, वारना कब से तो वो खामोश तमाशाई बना हुआ था। देख मेरे को पता है तो अभी तैयार माही है इस रिश्ता के लिए, इसलिए अपन तेरे को टीम दे रही है, जितना लेना है ले, क्योंकि अभी तो तो अपन का ही ना, फिलहाल यही एज काफी है। चल जा अब कपड़े बदल ले, सामने बोले तो तेरे उल्टा हाथ की अलमारी में तेरे कपड़े रखे हुए हैं।
जब तक वो चेंज करके आया तब तक नवाल भी चेंज लड़ चुकी थी। इसने काले रंग की लड़कों वाला करता और शलवार पहनी थी। खिले बाल जो के बार बार उसके चेहरे पर आ रहे थे। ब्राउन नशीली आंखें जिन पर पलकों को झालर साया फगन थी, गुलाबी पंखुड़ियों जैसे लब जिनको अप्स में पैवस्त किए वो उधर से उधर देख रही थी। पहली बार बगैर डरे फुर्सत से इसने नवाल को देखा था और खो गया था उसके मासूम चेहरे में। इसकी उम्र ही क्या थी, सिर्फ बीस बीस साल, लेकिन फिर वो ऐसी क्यों थी? मासूम भी तब तक जब तक वो कुछ बोले ना, जैसे ही बोलती है अगले की दुनिया हिलाकर रख देती। वो तो बस यकटुक इसे देखकर सोचे जा रहा जब अचानक ही इसने वो तो बस यकटुक इसे देखकर सोचे जा रहा जब अचानक ही इसने इसे एक पकड़कर खींचा। नवाल का मकसद इसे अपने साथ बेड पर बिठाने का था, लेकिन हाय रे दीशाब की किस्मत। दीशाब जो इस सब के लिए तैयार नहीं था, बैठने की बजाय सीधा नवाल पर जा गिरा और महवियत से इसे देखने लगा। नवाल को चुटकी बजाकर उसे होश की दुनिया में लाना पड़ा, लेकिन दीशाब को देखकर नहीं लग रहा था कि वो होश की दुनिया में आना चाहता है। क्या बे तो तो कपड़े बदलने में इतना टीम लगाता है, इतना तो लड़की भी नहीं लगाती। अपन यहां कब से तेरा वट कर रही है, वर तो पत्ता नहीं कहाँ खोया हुआ है। कहीं तो अपन को देखकर अपने होश तो नहीं खो बैठा था ना? नवाल ने शरारत से आंख दबाकर पूछा, जबकि दीशाब का दिल तो चाहा कि हाँ कह दे, लेकिन नवाल के कारनामा याद करके खामोश ही रहा। यार चिकने एक तो तो बोलता नहीं है, अपन तेरे को भी सुनना मांगती है, लेकिन तो है कि चल छोड़ उन बातों को, देख जिस भी हाल में अपन लोगों का शादी हुआ, लेकिन शादी तो शादी है ना, थोड़ा तो बर्दाश्त करना थोड़ा अपन कर लेगी। यहां तो मुझे लगता है सब मुझे ही बर्दाश्त करना पड़ेगा। कुछ कहा चिकने तो ने? नहीं नहीं तो तो कहने का मकसद यह है अब तुझ पर कोई जबरदस्ती नहीं है, तो आराम से अपना टीम ले जितना लेना है इस रिश्ते को समझने के लिए। तो चल फिर सोने का टीम है, और तो अब सोफे पे मत चला जाना, आजा अपन के बाजों में। जबकि दीशाब तो सोच में पड़ गया था। चल अभी जा। जब नवाल ने इसका हाथ पकड़कर उसे अपने बाजों में लुटाया था और खुद इसके सीने पर सर रखकर सो गई। ये सब इतना जल्दी हुआ कि उसे मौका ही ना मिला कुछ सोचने का। चल अब सो जा जल्दी, वरना अपन की रानी को भी भूख लगी है। ये सुनने ली देर थी, वो खुद भी आंखें बंद किए सोने की कोशिश करने लगा। वर दिन भर का थका जल्द ही नींद की वादेवी में चला गया। नई सुबह रोशन थी। दीशाब वर नवाल एक साथ नीचे आए आई वर सबको सलाम किया, फिर नाश्ता करने में मसरूफ हो गए। जिस हद तक हो सकता था शाजिया बेगम ने इस हद तक आमना बेगम को समझा दिया था नवाल और दीशाब के बारे में। आमना बेगम को शाजिया बेगम काफी नर्म मिजाज की लगी थी।
लेकिन नाविल तो इसके बरक्स थी। फिलहाल तो उन्होंने कुछ न कहा था। इनका मानना था शादी तो हो गई है, अब इख्तिलाफात कर करने का कोई फायदा नहीं। लेकिन वो बातचीत कम ही कर रही थी, क्योंकि इनको यहां इकर रहना अच्छा नहीं लगा था और वो जल्द जाने का इरादा रखती थी। अरे अपन के चिकने की जन्नत तो भी कुछ लेना। जबकि दीशाब और आमना बेगम एक बार फिर उसे देखने लगे, जब शाजिया बेगम ने नवाल को डांटा था कि चुप करके खाना खाओ, और वो भी खामोशी से खाना खाने लगी। खाने के बाद आमना बेगम की जिद पर दीशाब इनको घर छोड़ आया था। अब वो नवाल को समझाने का इरादा रखता था कि अब वो इसके साथ इसके घर में रहेगी, न कि दीशाब। दीशाब घर आया तो उसे पता चला नवाल बैठक में मौजूद है। वो वहां गया, लेकिन इसकी बातें सुन लर बाहर ही रुक गया। तेरे कहने का मतलब है हमारे इलाके से लड़कियां गायब हो रही है, वर तुझे मालूम नहीं? हाँ चल उठ वर निकल, कल तक अपन को इस हराम खुर का नाम चाहिए जो मासूम छोरियों को अगवा कर रहा। और हाँ जल्दी काम हो जाना चाहिए, ये ना हो कि तेरी छेवरी भी गायब हो जाए। नहीं नहीं सरकार, ऐसा नहीं होगा, मैं पूरी कोशिश करूंगा जल्द अज जल्द पत्ता लगा लूं इस गैंग का। कुछ सोचते हुए दीशाब वहीं से वापस अपने कमरे में चला गया, जब इसके पीछे नवाल भी दाखिल हुई। अरे जान मन तो आ गया, चल अच्छा है, वैसे तेरी जन्नत घर वापस चली गई, मेरे को अच्छा नहीं लगा, तो अपनी मां से दूर कैसे रहेगा, अपन भी नहीं रह सकती, अपन लोग रोज इससे मिलने जाया करेंगे। वो चहक कर बोली थी। नहीं हम कहीं नहीं जाएंगे, और आप मेरी बात सुने। हाँ बोल। मेरी मां को और मुझे शरीफ और मासूम लड़की चाहिए थी। क्या मतलब तेरा अपन शरीफ नहीं है? वो अपनी गिन निकाल कर बोली थी। अरे पहले पूरी बात तो सुन लो। चल अच्छा बोल, अब नहीं बोलेगी, पहले इसे अंदर रखें। हाँ चल अब बोल, टीम खोटी मत कर। मेरी मां को वर मुझे शरीफ वर मासूम लड़की चाहिए थी, शरीफ तो आप हैं और और मासूम भी, लेकिन आपकी ये लैंग्वेज उसे थोड़ा चेंज करना पड़ेगा। मतलब सही समझा ना, आसान लफ्जों में ये अंग्रेजी ना बोला कर, कहीं अपन गाली समझकर तेरे को उड़ा ना दे। डर लगता ना अपन को तो अपन का चिकना है, अपन नहीं छठी तुझे कुछ हो। ओके ओके, मतलब अच्छा आसान लफ्जों में समझाता हूं। देखें आपके लिए मैं बहुत कंप्रोमाइज कर चुका हूं, अब आपकी बारी, और हम शुरुआत आपके बोलने के तरीके से करेंगे। लेकिन अपन तो इतना मीठा बोलती है, सारा गांव जानता है, बस एक अपन की जन्नत नहीं मानती, और अब तो भी क्या आप मेरे लिए इतना नहीं कर सकती? मैं तो अपनी जान भी हक महर में आपको दे चुका हूं। चल ठीक है, कर लेगी अपन अपने हीरो के लिए। तो चले आज से स्टार्ट करते हैं, अभी तो मुझे कुछ काम है, रात से क्लास स्टार्ट होगी। ठीक है, अपन तैयार है।
इसके बाद से दीशाब काम से अता उसे बोलने के आदाब सिखाता वर बीच बीच में आसान इंग्लिश भी सिखाता जिसे वो बड़े शौक से सीख रही थी। लेकिन एक बात जो हैरान कुन थी, वो कभी कभी अपनी माँ के पास सोने का बहाना करके कहीं चला जाता था, जिसका नवाल को अब तक पता नहीं चला था, वरना एक नया बॉल मच जाता। नवाल को ये सब सीखते तीन महीना गुजर चुके थे और अब वो काफी हद तक सही बोलने लगी थी। जबकि दीशाब की वजह से शाजिया बेगम खुश थी कि इनको नेक वर सुलझा हुआ दामाद बेटे की सूरत में मिल गया है। अब किसी दिन दीशाब इससे अपने घर शिफ्ट होने की बात करना चाहता था, क्योंकि अब वो भी काफी हद तक समझ चुकी थी इस बारे में। बेतकल्लुफी अगरचा ज्यादा नहीं थी, लेकिन अब वो तो से तुम पर उचकी थी। वर्दी शाब को भी कहा था, तुम भी मुझे तुम कहकर पुकारा करो, जिस पर दीशाब हंसा था पर और अगले दिन से बिलाझिझक तुम कहकर पुकार रहा था। जबकि नवाल अब भी आमना बेगम को अपनी जन्नत कहकर बुलाती थी। इसका मानना था वो अपनी माँ के मामले में कोई रद्दो बदल नहीं करेगी, और इस बात से दीशाब को खुशी हुई थी। नवाल आज सुबह से दीशाब का वेट कर रही थी, लेकिन वो था कि आ ही नहीं रहा था। इसे तो ये भी नहीं पता था कि आजकल नवाल कर क्या रही है, क्योंकि अब वो घर से भाई कम ही निकलती थी। सारे काम तो वो बशीर से ही करवा रही थी। इसका सबसे फर्मा बदर वर भरोसे का बंदा था। वर उसे सब मालूम भी थी कि कब क्या करना है वर कैसे। वो तो अपनी नवाल सरकार के एक हुक्म का पाबंद था। आज नवाल ने अपने हाथों से दीशाब के लिए खाना बनाया था, जिसमें चिकन कबाब, बिरयानी और मीठे में खीर थी। इन तीन महीनों में इसमें काफी तब्दीलियां रूनुमा हुई थी, जिनका दीशाब को भी अंदाजा था, लेकिन जानकर भी इंजन बन रहा था ऐसा नवाल को लगता था। इसलिए जब अपनी जन्नत से इसने पूछा कि शौहर को खुश कैसे किया जाता है, तो उन्होंने तो यही खाते कि हर मर्द के दिल का रास्ता उसके पेट से है कर जाता है, तुम कुछ अच्छा सा बना लो वो किश हो जाएगा। यही सोचते हुए आज नवाल ने दीशाब के लिए इतना एहतमाम किया था, लेकिन दो बजने वाले थे वर इसका कोई अता पत्ता नहीं था। अभी वो इसके बारे में सोच ही रही थी कि उसे भरसी इसकी गाड़ी का हार्न सुनाई दिया। वो तो खुशी से झूम ही उठी थी। फौरन से बाहर की तरफ बढ़ी थी। पहले तो वो इसकी क्लास लेने का इरादा रखती थी, और तो और आज नवाल ने इसके पसंदीदा कपड़े भी पहने हुए थे, ए लाल कलर का स्टाइलिश सा करता जिसके साथ पटियाला शलवार व लाल कलर की ही चुनरी थी। मेकअप के नाम पर सिर्फ होंठों पर हल्की गुलाबी कलर की लिपस्टिक लगाए वो गजब ढा रही थी। वो जैसे ही सीढ़ियों से नीचे उतरने लगी तो दीशाब को देखकर उसके चेहरे पर एक शर्मीली सी मुस्कुराहट नमूदार हुई थी।
लेकिन अगले ही पल वो मुस्कुराहट ऐसे गायब हुई थी जैसे कभी इसने नवाल के होंठों का अहाता किया ही ना हो। वो इसलिए क्योंकि दीशाब के पीछे पीछे एक लड़की भी घर में दाखिल हुई थी, जो कि देखने में ही बहुत मॉडर्न लग रही थी। उसने अपने बालों को पोनी टेल को शक्ल दी हुई थी और मेकअप तो ऐसे किया हुआ था जैसे किसी की शादी में आई हो। पिंक टॉप और उसके साथ स्किन कलर की टास पहने कोई डोल ही लग रही थी। लेकिन नवाल को तब वो इस वक्त जहर ही लग रही थी। इसकी मुस्कुराहट देखकर इसका दिल कर रहा था कहीं से नीम के पते लाए वर इसके मुंह में डाल दे, इतना ही नहीं इसे जूस भी करेले का पिलाए। दांत पिसते हुए वो अपने कमरे में जिन ही वाली थी कि अचानक ख्याल आया कि ये घर भी इसका है, वो शौहर भी, फिर मैं कौन जाऊं कमरे में, बल्कि ये चुड़ैल जाएगी यहां से। कहते साथ वो खुद भी बड़ी थी नीचे की तरफ जहां वो दोनों हंसते हुए बातें कर रहे थे। आ गए अब कितनी देर लगा दी, अपने मेकअप से आपका इंतजार कर रही थी। अब भी ना, आपको भी बड़ा मजा आने लगा है ना मुझे सताते हुए। बड़े ही मीठे लहजे में वो दीशाब से गोया हुई थी वर बात करते वक्त वो इस चुड़ैल को सरासर नजरअंदाज कर गई थी। जबकि दीशाब नवाल का ये रूप देखकर हैरान ही तो हो गया था, लेकिन अपनी हैरानगी पर काबू पाकर वो एनी से गोया हुआ, Met her, she is my wife. और नवाल ये मेरी दोस्त है, हम एक ही कॉलेज में पढ़े हैं, आज मिल गई तो सोचा तुमसे भी मिलवा दूं। हेलो, एनी ने कहते हुए अपना हाथ इसकी तरफ बढ़ाया था, जिसे नवाल ने थाम कर तकरीबन मरोड़ ही दिया था, लेकिन दीशाब के देखने से पहले छोड़ दिया, जैसे कुछ हुआ ही ना हो। और पीछे एनी अपना हाथ मसलती रह गई, जबकि नवाल मुस्करा कर वहां से डिनिंग हॉल की तरफ चल दी। नवाल ने अपने हाथों से दीशाब और एनी को खाना सर्वो किया था। दीशाब तो आराम से खा रहा था, जबकि एनी पहले ही नवाले पर खांसते हुए गिलास की तरफ हाथ बढ़ाया तो नवाल ने अपने पास पड़ा हुआ जूस का गिलास इसकी तरफ बढ़ाया, जिसे पीते ही इसने अपने मुंह से सारा पानी अपनी ही प्लेट में निकाल दिया। दीशाब तो हैरानगी से इसे देख रहा था कि आखिर वो ऐसा कर क्यों रही है, लेकिन नाविल के चेहरे पर रक्स करती हंसी ने इसे सब समझा दिया था। खाना तो उसने खा लिया था, अब वो नवाल से पूछने के लिए उठा ही था कि इसका फोन चुंगाड़ उठा वर वो एक्सक्यूज करता फोन की तरफ मुतवज्जे हुआ, लेकिन उगे से पत्ता नहीं किया कहा गया कि वो फौरन से नवाल को जल्दी अनी का और एनी को ड्रॉप कराने का कहकर बाहर की तरफ भागा था। जबकि अब नवाल भी अपनी कुर्सी पीछे करके उठ गई थी और एनी भी। अब नवाल एनी के चारों तरफ घूमकर उंगली उठाकर इससे गोया हुई थी, मेरे शौहर से दूर रहूं समझी, और ये जो मर्दों को काबू करने के तरीके हैं न किसी और पर आजमाना, यहाँ ये सब नहीं चलेगा।
दीशाब सिर्फ मेरा है, वो मेरी प्रॉपर्टी है। और नवाल की चीज कोई हाथ तो दूर देखे भी तो वो मुआफ नहीं करती। सीधा ऊपर सीटी बजाकर ऊपर की तरफ इशारा किया था, साफ वार्निंग थी इसके अंदाज में। और अगर मैं ना जाऊं तो वर वैसे भी तुम जैसी पेंडू लड़की कर भी क्या सकती है। दीशाब पत्ता नहीं कैसे तुमसे शादी कर बैठा। इसके साथ तो मैं जचती हूं मेरे जैसी बोल्ड और मॉडर्न लड़की, और तुम तुमने कभी देखा भी है खुद को आईना में? वो तंजिया गोया हुई थी अपना अंजाम जाने बगैर। तुम्हारी तो। नवाल ने इसे बाजू से पकड़कर इसका बाजू उसकी कमर पर लगा दिया और उल्टे हाथ से इसे इसके बालों से पकड़कर काबू कर लिया। अब एनी इसकी पकड़ में बिल्कुल बेबस खड़ी थी। अगर हिलने की कोशिश करती तो बाल खींचने की, की वजह से तकलीफ बर्दाश्त करनी पड़ती। हाँ, बहुत जुबान चल रही थी ना तुम्हारी, अब बोलो वो हीरो तो है लेकिन सिर्फ मेरा नवाल का, सिर्फ और सिर्फ नवाल का, समझी? नवाल ने इसके बालों को झटका देकर बताया था। अभी तो सिर्फ कबाब में मिर्ची, दाने अजवाइन और जूस में चार चम्मच नमक डाला था, वो भी सिर्फ मेरे शौहर से हंस कर बात करने की सजा के तौर पर। तो सोचो उगे क्या कुछ नहीं कर सकती मैं। कहते हुए एक झटके से इसने एनी के बालों को गिरफ्त से आजाद करते हुए इसे दूर दे के दिया कि वो जमीन पर जा गिरी। नवाल ने अपनी गिन निकाली और एक घुटना नीचे टकाकर उसने अपनी गिन इसके सर पर तानी थी कि एनी जो के दोबारा से अपना जहर उगलने लगी थी। नवाल के हाथ में गिन देखकर इसकी सीटी ही गुम हो गई। अब बोल कौन काबिल है दीशाब के? बोल तो तो तुम तुम काबिल हो इसके और कोई नहीं। अब अपनी जान बख्शी भी तो करवानी थी, इसलिए एनी ने फौरन से पैंतरा बदला था। वो खुद डर गई थी कि किस सरफरी के पास इकर फंस गई। एक बार यहां से खलासी हो तो कभी मुड़ कर ना आए वो यहां। ये हुई ना बात। वैसे देखो लोग कहते हैं हम औरतों में हिम्मत नहीं है, लेकिन यहां देखो मैंने तो कुछ किया ही नहीं, मेरी रानी गिन ने ही कर दिया सब कुछ। थोड़ी देर पहले मुझे मिसमैच कहने वाली अब खुद मेरे कदमों में पड़ी है। चिल्लू अब उठो और मेरे तीन कहने तक यहां से रफूचक्कर हो जा। इसने मौका गनीमत जानकर भागना चाहा तो नवाल फिर से इसके रास्ते में आकर इसकी सांस रोक गई। अब अगर तुम मुझे मरो शौहर के इस पास नजर आया, मुझे कोई खबर भी मिली ना तो दीशाब को बहुत दुख होगा कि इसकी दोस्त अब इस दुनिया में नहीं रही। चच चच। जबकि ये सुनने की देर थी कि एनी ने बाहर की तरफ दौड़ लगा दी और नवाल कहकह लगाती खुद कमरे में चली गई। दीशाब की क्लास वो बाद में अच्छी खासी लेने वाली थी। वो रात किया अगले तीन दिन तक दीशाब घर ही ना आए। नवाल इसके घर भी गई थी, बहाना यही था कि मिलने आई है और शाजिया बेगम खुश भी हुई थी इसे पहली बार खुद से घर में देखकर। उन्होंने तो बहुत एहतमाम किया था और उसके लिए खुद अपने हाथों से खाना तैयार करने लग गई थी। आखिर को इनकी इकलौती औलाद थी और नवाल इनकी इकलौती बहू।
नवाल को यूं खुद फारिग बैठना अच्छा ना लगा तो वो भी इनके साथ किचन में काम करवाने लगी। हलानक का वो तो मिना भी कर रही थी, बेटा तुम पहली बार घर आई हो तो काम करते हुए अच्छी थोड़ी ना लगोगी, लाओ मैं करती हूँ। ओहो आंटी, अब इसका तो यही मतलब हुआ कि आप मुझे अपनी बेटी मानती ही नहीं है। अगर मानती हैं तो लाइन में मदद करवा देती हूँ। फिर दोनों ने मिलकर खाना बनाया और खाना के दौरान ढेर सारी बातें भी की। और उसी दौरान नवाल को पत्ता लगा कि दीशाब पिछले तीन दिन से यहां भी नहीं आया, बस एक चक्कर लगाकर चला गया था दोस्त का कहकर। शाम में नवाल ना ना करने के बावजूद शाजिया बेगम को भी साथ ले आई थी और उनसे यही कहा था कि दीशाब काम से बाहर गया है। अब उसे दीशाब का इंतजार था। रात दीशाब आया तो नवाल ने इससे कुछ भी नहीं पूछा था, बस खाना खाने के बाद खुद भी सो गई। और उसके सोने की ठीक आधा घंटा बाद दीशाब कमरे से बाहर गया था। दबे पांव वो घर के पिछले रास्ते से बाहर चला गया जहां एक कार पहले से ही इसका इंतजार कर रही थी। इसके अति ही गाड़ी स्टार्ट हुई और अपनी मंजिल की तरफ फर्राटे भरने लगी। दीशाब जो के देखने में ही नहीं बल्कि खुद भी एक शरीफ लड़का था, लेकिन जब उसे सीक्रेट एजेंट के तौर पर ऑफर आई तो पहले तो वो सोच में पड़ गया, लेकिन दो दिन अच्छे से सोच समझकर इसने जाने का फैसला कर लिया और मां को ये कहा कि अमेरिका जा रहा है, scholarship आई है, है। शाजिया बेगम तो निहाल हो गई थी अपने बेटे पर। दूर जाने का गम तो था, लेकिन रोशन मुस्तकबिल के लिए ये भी जरूरी था। अगले दिन वो लोग लाहौर रवाना हो गए थे। दो साल ट्रेनिंग ली थी। पिछले एक साल से इसे जो टास्क दिया जीम रहा था इसे पूरा करना था। अगर नाकाम रहता तो वापस जाना पड़ता क्योंकि ये काम बहुत खतरे का होता था। लेकिन दीशाब की प्रोग्रेस देखकर सभी दंग रह गए थे। वो बहुत ही बारीकी से एक चीज को देखता, समझता और केस सोलो कर देता। तीन साल बाद अब वो अपने घर आया था। यहाँ की इसे खबर मिली थी कि एक तंजीम है जो लड़कियों को अगवा करते हैं वर इनकी दर्जनों वीडियोस बनाकर वायरल करते हैं, वर इसके बावजूद भी वो उन लड़कियों को छोड़ते नहीं बल्कि उनसे नाजेबा काम करवाते हैं। दीशाब को इनका खात्मा करना था, लेकिन जब वो मीटिंग करने के लिए रेस्टोरेंट आ रहा था कॉलेज के दोस्त मिल गए। जब उनसे जान छोड़वाना चाहिए तो नवाल आ गई। वो लड़की उसे पसंद आ गई थी। इसका स्टाइल, प्यारी सी आंखें, कोयल जैसी आवाज, जैसे वो मोटा बना लर लोगों से बात करती थी। जब दीशाब ने पत्ता करवाया तो उसे जो इन्फॉर्मेशन मिली इसके मुताबिक नवाल के गांव में भी ऐसी तंजीम थी जिससे शायद नवाल अनजान थी। इसकी बातें जब जब दीशाब सुनता तो इसकी हंसी निकल जाती थी। दिल तो लूट पोट होता था लेकिन कहता कुछ भी नहीं था।
सबकी नजरों में मासूम जो रहना था, लेकिन अकेले में सोच सोच कर कहकहा लगाता था। इसे तो बस इंतजार था इस तंजीम के पकड़े जाने का। फिर वो अपनी शेरनी को काबू में करने वाला था, लेकिन अपनी मामा का सोचकर उसने नवाल को आम लड़कियों की तरह के तौर तरीका पर बोलना सिखाया। बाकी का काम आमना बेगम ने कर दिया था। पिछले तीन महीनों से इसने इस तंजीम की जोड़ें काटना शुरू कर दी थी और उसके लिए ज्यादा मेहनत नहीं लगी थी। नवाल के गार्ड्स में से एक पर उसे शक हुआ और गांव जाने का बहाना जमील खुद कर चुका था। जब निकला तो दीशाब ने उगे जा लिया इसे और इस जरिया इसने बाकी के अड्डों का भी पत्ता लगवा लिया। और अब तीन दिनों से वो इनको अपनी नजरों लिए हुआ था और आज कामयाब भी होने वाला था। आज वो अपनी टीम के साथ उन पर हमला करने जा रहा था। जहां उन्होंने गाड़ी रोकी वो कोई खंडर नुमा जगह थी। वो दोनों इस खंडर के पास इकर रोके और अपनी टीम का इंतजार करने लगे, जो कि उन्हें दूर से अति दिखाई दे गई थी। दिशाब अंदर गया और जाते हुए हर चीज पर अपनी चील जैसी नजरें इस्तेमाल करते हुए इसका मुआयना कर रहा था। वो सीधा स्टोर में मौजूद दरवाजे के जरिए नीचे मौजूद खुफिया हिस्से में दाखिल हुआ। इसकी पूरी टीम इसके पीछे पीछे ही थी। जाते ही बगैर देर किए उन्होंने उन पर हमला किया और यक के बाद दीगरे वो इनको मार कर गिराते गए। अभी दीशाब इस कमरे की तरफ ही था जहां लड़की को बंद कर ले रखा गया था कि फायरिंग शुरू हो गई। अभी वो वार करने के लिए पीछे मुड़ा ही था कि गोली चली थी और अगले बंदे का सीना चीरते हुए गई थी। दीशाब ने शुक्रिया अदा करने के लिए जब देख इसकी तरफ तो हैरान ही रह गया। जबकि वो वजूद मुस्करा कर उगे बढ़ने लगा तो दीशाब ने इसे अपनी तरफ खींचा था, लेकिन इससे पहले इसकी टीम वहां आ गई और सब इकट्ठे नारा तकबीर पढ़ते हुए अंदर दाखिल हो गए। और ऐसा कभी हुआ है कि हम अललुए का नाम लेकर काम शुरू करें और वो हो ना। वो सब लड़कियों को बाजियाब करवाने में कामयाब हो गए थे। इनकी खुशी की कोई इंतहा नहीं थी, जबकि मुजरिमों को इनकी असल जगह और लड़कियों इनके अपने ही प्राइवेट अस्पताल में मुंतकिल कर दिया गया था, क्योंकि सब ही बहुत बुरी हालत में थी। अब कोई घर वाले तो इनको रखने नहीं वाली थे, फिर भी जो जो राजी थे उनसे राब्ता किया गया और बाकियों को वांजो के हवाले किया गया था, जहां वो लोग एक नई और पुरसुकून जिंदगी गुजार सकती थी। वो वहां से सीधा घर आया था और अति ही अपने कमरे में चला गया, जहां वो बड़े आराम से बेड पर लेटकर अंगूर का गुच्छा हाथ में लिए एक अदा से खा रही थी। दिशाब दंदनाता हुआ इसके सर पर जा पहुंचा, अंगूर लेकर साइड पर रखे और इसे बाजू से पकड़कर दीवार के साथ लगाया। क्यों आई थी तुम वहां? हाँ, जवाब दो मेरे सवाल का। क्यों क्यों दो मैं तुम्हें कोई भी सफाई और तुम्हारे सौ कॉलेज सवालों के जवाब? हाँ, मुझे बता कर गए थे। इतने दिनों से गायब थे तुम, पता है मैं कितना परेशान थी।
तुमसे मिलने घर चली गई थी, लेकिन वहां जाकर पता चला तुम हो ही नहीं, इसलिए मामा को घर ले आई। तुम्हें मेरी तो छोड़ो, इनकी भी फिक्र नहीं। कल जब घर आई तो गुस्सा में तुम्हारी सारी कबरुड खराब कर दी, तब मुझे ये मिला था वहां से तुम्हारा कार्ड जिस पर साफ लफ्जों में सीक्रेट एजेंट लिखा हुआ था। फिर किया था मैंने सोने की अदाकारी की, जब तुम कमरे से बाहर गए तो तुम्हारा पीछा करके वहां पहुंच गई। वो लोग तो अंदर जाने नहीं दे रहे थे, तब तुम्हारा ये कार्ड काम आया। ये लो, अब ये मेरे किसी काम का नहीं। नवाल ने कार्ड इसकी तरफ उछाला था और खुद साइड से गुजरने लगी तो दीशाब ने इसे फिर से बाजू से पकड़कर खींचा और इस बार वो सीधा इसके चौड़े सीने से जा टकराई थी। अब क्या है, छोड़ो मेरा हाथ वरना अच्छा नहीं होगा। तुम्हें बुरा नहीं लगा कि मैंने तुमसे ये बात छुपाई थी? दीशाब ने इसके बालों की लट को इसके कान के पीछे ओढ़ सकते हुए पूछा था, जबकि इस हरकत पर नवाल अपना सांस रोक गई थी और उसकी गिरफ्त से आज़ाद होने के लिए फौरन से इसके सवालों का जवाब देने लगी। हाँ, थोड़ा लगा था, लेकिन इन लड़कियों का और तुम्हारे काम की मुनासबत का सोचकर खामोश हो गई। वाह, इसका तो ये मतलब हुआ कि मेरी शेरनी अब समझदार हो गई है, तो क्यों ना फिर रुखसती की बात करके वलीमा रखवा लिया जाए। अब तुमने तो मुझे परख भी लिया और अपनी अदों से मेरा दिल भी जीत लिया, जो कि पहली नजर में तुम चरा चुकी थी, तो क्यों ना अब मैं भी तुम्हें इनाम के तौर पर अपनी पूरी जिंदगी के साथ साथ अपनी कुर्बत से भी रूशनास करवा ही दूं, जिससे अनजान तुम सारे घर में दंदनाती फिरती हो। मखमूर लहजे में कहते साथ ही इसने इसके कान को अपने लबों से काटा था और नवाल जो कि पूरा लड़ने का मोड बनाए बैठी थी, इसकी कुर्बत से घबरा कर अब राह फरार तलाश करने लगी, जबकि दीशाब तो मजीद इसे तंग करने के लिए इसकी गर्दन पर झुका था और अपना दहकता नर्म गर्म लम्स उसकी गर्दन पे छोड़कर उसके चेहरे पर फैले अपनी मोहब्बत के रंग देखने लगा। तो क्या इरादा है मिसेस, बाकी की फिल्म बाद के लिए रखें या अभी ही देखनी है? आंख दबाकर कहते इसने नवाल का ही लोफराना लहजा अपनाया था, जबकि नवाल उसे धक्का देकर भागी वर दरवाजे में खड़ी होकर वहीं से चला आई। बेशर्म, बेहया, कमीने इंसान में कहीं नहीं जाओगी तुम्हारे साथ। जब दीशाब नवाल की बात सुनकर इसकी तरफ बढ़ा था तो फौरन से वो कमरे से भाग गई। अब उसे इस जल्लाद से इसकी माँ ही बचा सकती थी, ऐसा नवाल को लगता था, जबकि नवाल की स्पीड दला कर दीशाब का कहकह कमरे में गूंजा था। हाय, बड़ा मजा आने वाला नवाल, डिश खाने में थोड़ी तीखी है, लेकिन I like तीखा। सोचते हुए सरशारी सी कैफियत में सोने के लिए लेट गया। पिछली तीन रातों से मुसलसल जाग जो रहा था। आज सुबह से नवाल जले बीर की बलि बनी यहां से वहां टहल रही थी, क्योंकि दीशाब ने पत्ता नहीं किया जादू किया था कि इसकी मां, इसकी जन्नत भी इसकी एक नहीं सुन रही थी। सब बस एक ही बात कर रहे थे।
वलीमा के साथ ही रुखसती रख लेते हैं, जबकि नवाल को ये घर छोड़कर कहीं नहीं जाना था। वो कैसे अपनी माँ को यहाँ अकेला छोड़कर जा सकती है, और तो और यहाँ के सारे काम कौन देखेगा। ये सोच सोच कर इसका दिमाग फटा जा रहा था। अब तो वो अपने नाखून चबाना स्टार्ट कर चुकी थी और आराम से सोफा पर बैठ गई। अचानक इसके ज़हन में एक आइडिया आया था। इसका दिमाग सौ की स्पीड से काम कर रहा था। अब वो सोच चुकी थी कि उसे क्या करना है। यही सोचते हुए वो दीशाब के पास गई और उससे कहा कि बाहर वो मुझे सबसे बात करनी है। दीशाब काफी हद तक समझ चुका था कि वो क्या बात करने वाली है और इसका हल भी इसके पास मौजूद था। नवाल एक कमरे में इसे ले गई जहां शाजिया बेगम और आमना बेगम पहले से ही मौजूद थी। और अब स्टार्ट हुआ था नवाल का ड्रामा। देखें आप लोग ध्यान से मेरी बात सुने, मैं रुखसत होकर दीशाब के साथ इनके घर नहीं जा सकती। और इससे पहले आमना बेगम की जूती नवाल को सलामी पेश करती वो फौरन बोल उठी, क्योंकि क्योंकि मेरी माँ का मेरे सवा और मेरे इनका सवा इस दुनिया में कोई नहीं है। मेरा दिल तो बहुत था आंटी, लेकिन मैं क्या करूं, मैं भी मजबूर हूं। अगर मैं चली गई तो यहां काम कौन देखेगा, मेरी माँ खाएगी क्या और अकेली रहेगी कैसे। कोई बहुत ही मासूम शक्ल बनाकर नवाल ने अदाकारी की थी। अलिफ अगर कोई और होता तो यकीन भी कर लेता, लेकिन यहाँ उगे भी इसकी माँ थी, जानती थी इसे। और अब तो शाजिया बेगम और दीशाब भी इस ड्रामा क्वीन को जान गए थे कि ये सब ड्रामा है अपनी बात मनवाने का और कुछ नहीं। देखो नवाल, मैंने कह दिया कि दो दिन बाद रुखसती और साथ ही वलीमा भी होगा। अब मैं कुछ नहीं सुनोगी, तुम जाओ, बहुत हो गया तमाशा। पहले ही बच्चे को इतना तंग कर चुकी हो। जबकि नवाल अपनी बातों का उन पर कोई भी असर होता न देखकर पांव पटक कर अपने कमरे में चली गई। पीछे दीशाब, शाजिया बेगम और आमना बेगम रह गई थी। मैं मुआफी चाहती हूं, थोड़ी सी झिल्ली है, मुझसे दूर जाने का सोच कर ऐसा कह गई है। तो वो सही ही कह रही है और अब भी हमारे साथ ही जाएगी। मैं सारा बंदोबस्त कर चुका हूं, यहां का सारा काम बशीर देख लेगा और उसकी निगरानी नवाल वहां रहकर भी कर सकती है। और आपका और नवाल का जब दिल चाहेगा आप लोग यहां इस कुत्ते हैं। बिल्कुल आमना बहन, दीशाब सही कह रहा है, मैं भी घर में अकेली होती हूं। ये दोनों तो अब हनीमून पे चले जाएंगे तो हम दोनों ही तो होंगी एक दूसरे के लिए। अब परेशान ना हो लोगों के बारे में तो कुछ भी मत सोचे, इनका काम तो एक ही है और वो है बोलना। अब इन लोगों की बातें बनाने के डर से क्या हम जीना छोड़ दे? नहीं ना। तो बस तय हो गया, वलीमा के बाद अब भी हमारे साथ ही रहेंगी। मैं जानती हूं अकेलेपन का एहसास क्या होता है। वाकई नवाल ने दीशाब चुनकर जिंदगी का बिल्कुल सही फैसला किया है। आप लोग वाकई बहुत अच्छे हैं। मेरी बच्ची नादान है, उगे कोई गलती करे तो दरगुजर कर दीजिएगा।
अम्मा जी अब परेशान ना हूं, मैं हमेशा नवाल का ख्याल रखूंगा, वो मेरी जिम्मेदारी है वो। और जहां तक नादान की बात है तो वो कोई नादान नहीं बल्कि पूरी फिल्म है। अब तक तीगनी का नाच नचा चुकी है वो मुझे, लेकिन दिल की बहुत साफ है, सिर्फ दिखाती है कि बहादुर है, जबकि है वो नाजुक मिजाज, इतना तो मैं जान ही गया हूं। अब मैं जरा इसकी खबर भी ले लूं, वरना वो तो जंग करने के लिए तैयार हो जाएगी। कहते साथ ही दीशाब अपने कमरे की तरफ बढ़ा था, जबकि शाजिया बेगम और आमना बेगम रुखसती और वलीमा की तैयारियों में जट गई थी और उनकी मदद करने के लिए दीशाब की टीम के लोग जो कि इसके दोस्त थे सब कामों में बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले रहे थे। दीशाब जब कमरे में आया तो नवाल अपना चेहरा दूसरी तरफ किए बैठी थी। दीशाब ने अंदर आती ही दरवाजा अंदर से बंद किया और सीधा नवाल के पास जाकर बैठ गया। लेकिन ये किया जब इसकी नजर नवाल के चेहरे पर पड़ी तो हैरान रह गया, क्योंकि सबकी ईंट से ईंट बजाने वाली नवाल इस वक्त रो रही थी। नवाल को रोते देखकर दीशाब को बेचैनी सी हुई थी। वो तो उसे हमेशा खुश देखना चाहता था। दीशाब ने जब नवाल से रोने की वजह पूछ तो वो बोली कुछ नहीं, बस खामोशी से रोती रही। दीशाब ने नवाल का हाथ पकड़कर उसे अपनी तरफ खींचा और अपने सीने से लगाए खामोश करवाने लगा। बस खामोश हो जाओ, कुछ भी तो नहीं हुआ है यार। शादी के बाद तो लड़की को जाना ही पड़ता है ना अपने शौहर के घर। निकाह तो संत है और जब निकाह हुआ है तो रुखसती भी तो होगी ना। तुम बहुत बुरे हो, सब तुम्हारी वजह से हुआ है। मुझे अब अपनी अम्मा को छू छोड़कर कहीं नहीं जाना। लीक, लेकिन वो भी मुझसे प्यार नहीं लड़ती, तभी मुझे खुद से दूर भेज रही है और ये सब तुम्हारी वजह से हुआ है। वो मुसलसल दीशाब के सीने पर मुक्कों की बरसात किए जा रहे थी और दीशाब मुस्कुराते हुए इसका ये नया अंदाज देख रहा था। उधर मेरी तरफ देखो, क्या तुम्हें लगता है तुम्हारा दीशाब तुम्हारी मां को तुमसे अलग करेगा? तुम्हारी मम्मा भी हमारे साथ ही जाएगी रुखसती के बाद, और यहाँ के काम का भी सारा इंतजाम कर दिया है मैंने। अब तो खुश होना। नवाल थोड़ी से थाम लर इसका चेहरा ऊपर किए वो इससे इस्तिफसार कर रहा था। रोने की वजह से नवाल की छोटी सी नाक और दोनों आंखें सुर्ख हो गई थी, जब का गाल अलग से दहक उठे थे। नवाल ने इसकी आंखों में ठाठें मारता जज्बात का समंदर देखा तो नजरें झुकाकर इस बात में सर हिलाया, जबकि नवाल को ऐसी हालत में देखकर इसका दिल एक अलग ही लह पर धड़क रहा था। आवर दीशाब खुद पर और जबर न करते हुए झुका था और नवाल ने माथे पर अपने प्यार की पहली मेहर सब्त की थी, जबकि नवाल सुनसी कैफियत में यल जगह ही बैठी अपनी और उसकी सांसों लाशुमार कर रही थी। पता है जब तुम्हें पहली बार इस रेस्टोरेंट में देखा था ना तो वही तुम्हारा यह खादिम अपना दिल हार बैठा था तुम पर, फिर तुम मैं खुद ही मुझे अपनी जिंदगी में शामिल कर लिया।
इस दिन मेरी खुशी का कोई ठिकाना नहीं था, क्योंकि ये एक नया एहसास था जो इस दिन मुझे सरवर बख्श रहा था कि जिसको मैंने चाहा है वो भी मुझे पसंद करती है। बस फिर इस दिन से मैं तुम्हारी हर बात मानते आया और कुछ अपनी भी मनवा ली। लेकिन अब सब्र का फल मिलने का वक्त है जो मैंने अपने मिशन के लिए खुद बरजब्र करके किया था। तुम तो कड़ा इम्तिहान साबित हुई हो मेरे लिए। तुम खुद ही मेरे इतने करीब रहती कि मैं ही डर जाता कि कहीं बहक न जाऊं, इसलिए तुम्हारे सोने के बाद सोफा पे जाकर सो जाता था, सुबह बेड पर आ जाता। तो क्यों ना सब्र का थोड़ा फल टेस्ट कर लिया जाए। कहते ही वो झुका, लेकिन नवाल उसे धक्का देकर फौरन भागी। जहां इतना सब्र किया ही वहां ये दो दो दिन भी सब्र कर लो, फिर फल मीठा ही मीठा होगा। कहते ही भाग गई। मेरा फल तो बहुत मीठा है, वो जरा चख कर बताऊं। दीशाब ने दौर से ही हाँक लगाई थी। दो दिन कैसे गुजरे पत्ता ही न चला। आज वलीमा था, उन दोनों का फंक्शन नवाल की तरफ किया गया था ताकि यही से फंक्शन रुखसती करके नवाल दीशाब के घर चली जाए। फंक्शन बहुत ही बड़े पैमाने पर अरेंज किया गया था। दीशाब कब से स्टेज पर बैठा नवाल का इंतजार कर रहा था जो कि आ ही नहीं रही थी। साफ गोरी रंगत, काली गहरी आंखें, तनी हुई मूंछे, दाढ़ी के साथ वो आज वाकई नवाल का हीरो लग रहा था। वो ब्लैक कलर की शेरवानी जिसके गिले पर मोतियों से काम हुआ हुआ था इसमें मौजूद था और साथ ही व्हाइट कलर का मफलर गिले में डाले हुए वो किसी रियासत का शहजादा लग रहा था। वो बेचैनी से उन ट्रेन्स पर नजरें गाड़े बैठा हुआ था और उसका इंतजार खत्म हुआ था। इसकी आंखों को करार आया था जब उसे आमना बेगम के साथ नवाल आती हुई नजर आई। उसने इतना बड़ा घूंघट किया हुआ था कि वो उसे देख भी नहीं पा रहा था। डीप रेड कलर के लहंगे में वो आहिस्ता आहिस्ता कदम उठाती इसकी तरफ बढ़ रही थी कि अचानक से लाइट बंद हो गई। अब सपाट लाइट नवाल पर पड़ रही थी जिसने एक झटका से अपना घूंघट अपर उठाया था और ब्लैक कलर के गागिल्स पहने वो मुस्करा कर दीशाब की तरफ देख रही थी। जब अचानक से म्यूजिक बजा था और उसके साथ ही नवाल ने गाने के बोल बोलना शुरू किए थे, जबकि दीशाब उसे मुस्कुराते हुए देख रहा था। कोई शक नहीं था कि नवाल कुछ भी कर सकती है। गाने के बोल खत्म होते ही वो इसके करीब आई थी। डांस करने की वजह से इसका सांस फूल गया था। दीशाब ने इसे हाथ देकर ऊपर पास खड़ा कर लिया और खुद अपने दोस्त को इशारा किया, हटो। वो माइक लेकर इसकी तरफ आया। जब नवाल ने हैरानगी से दीशाब की तरफ देखा, मतलब वो भी इसके लिए कुछ प्लान करके बैठा था। दीशाब ने माइक लिया और गाने के बोल के साथ नवाल के अर्द गिर्द चक्कर लगाने लगा। दीशाब ने नवाल का हाथ थाम लिया था, दोबारा से गाने के बोल बोलना स्टार्ट कर दिए। गाने के बोलों के साथ ही दीशाब घुटनों के बिल बैठा था और नवाल का हाथ पकड़कर गोया हुआ था। मेरी जिंदगी में अनी का बहुत बहुत शुक्रिया। क्या तुम पूरी जिंदगी मुझे और मेरी शरारतों को बर्दाश्त करने के लिए तैयार हो?
शुक्रिया अदा करते हुए आखिर में थोड़ा शरारती सा सवाल आया था, जिसे सुनकर नवाल मुस्कुरा कर इस बात में सर हिला गई और दीशाब के सारे फ्रेंड्स ने पीछे से हूटिंग स्टार्ट कर दी थी, जबकि दीशाब ने नवाल को अपने साथ बिठा दिया था। रात देर तक फंक्शन चला था। इसके बाद रुखसती का वक्त आया था तो नवाल ने पूछा था अपनी जन्नत से कि रोने का क्या फ़ायदा, अब तो हमेशा मेरे वास ही रहने वाली हैं ना, तो ये नहीं करते हैं। जबकि शाजिया बेगम ने इसे एक घूरी से नवाजा था और कहा था ये रस्म होती, लेकिन अम्मा मुझे रोना नहीं आ रहा। उफ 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 लड़की मैं क्या करूं तुम्हारा। शाजिया बेगम ने तो अपना सर पेट लिया था और बस नवाल का रोना शुरू हो गया था। सू सू करती वो उनसे शिकायत कर रही थी, आप आज मेरी रुखसती पर भी मुझे डांट रही हैं, घर आए मैंने आपको लिफ्ट ही नहीं करवानी, मैं दीशाब की मामा की साइड हूं और मैं मेरी शाजिया मामा की साइड। दीशाब जो कब से पन्नी ड्रामा क्वीन के ड्रामे देख रहा था फौरन से अपनी सास की तरफदारी करने बीच में को दे, तुम्हें तो मी कमरे में बताओगी, जबकि शाजिया बेगम आमना बेगम के पास गई थी। देखते हैं, पहले कमरे में तो फंचों में मुंतजिर हूं। आंख दबाकर कहते दीशाब गाड़ी में बैठा था और आमना बेगम और नवाल के साथ बैठी थी, जबकि शाजिया बेगम कुछ सामान लेकर दूसरी गाड़ी मोने वाली थी। इनकी गाड़ी अपनी मंजिल की तरफ रवां थी। आमना बेगम नवाल को दीशाब के कमरे में छोड़कर लहू बाहर चली गई। वर से पहले के नवाल मैडम दीशाब के अनी से पहले चेंज करती दीशाब कमरे में दाखिल हुआ तो वो फौरन से बेड पर बैठ गए। अरे तुम डर क्यों रही हो, तुम्हारा कमरा ही दला लो जितना देखना है, लेकिन नजर करम यहां भी कर दो, खादिम आपका बेचैन है। दीशाब कमरे को लॉक करते हुए नवाल से गोया हुआ जो कि रियोती दुल्हनों की तरह घूंघट किए इसका इसका इंतजार कर रही थी। दीशाब इसे पास आया और वहीं पर बेड पे जगह बनाकर बैठ गया और अपनी हंसी को कंट्रोल करते हुए गोया हुआ, तो ए चिकनी मुन्ह दिखाई लेने का अपन अपनी फिल्म स्टार्ट एच करे। दीशाब के बोलने की देर थी कि वो अपना घूंघट उठाए हवनकों की तरह इसे देखने लगी, जबकि दीशाब तो उसे देखकर हंसना भूलकर पजल हो गया था। सुर्ख सफेद रंगत, घनी खमदार पलकें, भरे भरे गुलाब रुखसार, पंखड़ियों जैसे लब, खूबसूरती से तराशे गए मेकअप में वो आसमान से उतरी कोई हूर ही लग रही थी। दीशाब हर शाह भोलाए बस इसके नौखेज हसन में खो रहा था। इससे पहले वो कुछ और करता नवाल ने इसे चौंटी काटी थी और खूनखार नजरों से उसे घूरने लगी। मतलब साफ था कि ये लैंग्वेज क्यों यूज कर रहे हो, जबकि दीशाब इसकी किसी भी घूरी को खातिर में न लाते हुए इसे कलाई से पकड़कर अपनी तरफ खींचा और अब बड़े आराम से इसके दुपट्टे को पिंस से आजाद कर रहा था।
जबकि इस अचानक उफ्तादा पे नवाल घबरा गई थी कि क्या करे। फिर खुद को कदरे कंट्रोल किए वो दीशाब सी गोया हुए थी। मम मुन्ह दिखाई तो तुमने दी ही नहीं, अब क्या मुन्ह दिखाई देता, तुमने खुद ही अपना घूंघट उठा दिया। अगर मैं करता तो देता ना। अब हम उगे की सबसे मैन रस्म करेंगे और अपनी नई जिंदगी की शुरुआत करेंगे। लेकिन ये तो गलत है। जब नवाल ने रोने जैसी शक्ल बनाई तो दीशाब ने दोपट्टा आज़ाद करवाने के बाद साइड पर रखा और अब इसका रुख अपनी तरफ किए एक बहुत ही खूबसूरत और नफीस सी सोने की चीन जिसमें एक हार्ट था। इस हार्ट के दोनों साइड पर नवाल और दीशाब का नाम लिखा था, जबकि अंदर दोनों की, की पहली मुलाकात की तस्वीर थी, जिसे देखते ही नवाल के चेहरे पर खूबसूरत सी समाइल आई थी और बेइख्तियार होंठों ने वाव में जुम्बिश दी थी। ये बहुत खूबसूरत है दीशाब, थैंक यू सो मच। आहा, मुझे थैंक यू नहीं कुछ और चाहिए, कहते हुए दीशाब ने अपने होंठों की तरफ इशारा किया था। नवाल ने शर्मा कर कहा था, अपनी आंखें बंद करो। दीशाब ने फौरन अमल किया था। नवाल ने इसके गाल पर प्यार करते अपना चेहरा इसके सीने में छुपा लिया था, जबकि दीशाब ने नवाल पर गिरफ्त मजबूत करके उसे मुकम्मल अपने हिसार में कैद कर लिया। आज की रात इनकी मोहब्बत की सबसे हुसैन रात थी जो कि कतरा कतरा गुजर रही थी और मोहब्बत की एक अनोखी दास्तान लिख रही थी, जबकि दौर इफ्क में भी चांद आज उनके मिलन पर झूम उठा था। आठ साल बाद नवाल सुबह से किचन में बिजी थी। सबको नाश्ता करवाने के बाद वो अब दोपहर का खाना तैयार कर रही थी। जब भर से रोने की आवाज आई तो वो सारे काम छोड़कर अपने लख्त जिगर के पास गई। आमान, क्या हुआ है एहसान को? ये इतना रो क्यों रहा है? आ मेरा बच्चा का हुआ? इसने माला मेरे बाबू को। नशल यहां आओ और बताओ किसने किया ये सब और क्या कर रही थी। अरे माम, अपन को सब पता होता है, ये सब इस हजर के छोटे भाई माज का काम है। इस पटाखा को अपन अच्छा सबक सीख कर आई है, अब वो अपन के जिगर को कभी तंग नहीं करेगा। अरे जिगर तो क्यों रो रहा है, बहादुर बन अपन की तरह, फिर सब तुझसे भी डरेंगे। सात सात साला नशल की जबान पटर पटर चल रही थी। नवाल ने एहसान को खामोश करवा कर अमान को दिया और अपनी गुंडी बेटी की तरफ बढ़ी जो खुद तो छोटी सी थी, जबकि काम और हरकत सारी बड़ों जैसी थी। नवाल ने जाते ही नशल को कान से पकड़ा था, कब सुधरोगी तुम? हाँ, बहुत तंग करने लगी हो, और ये कौन सी लैंग्वेज में बात करती रहती हो तुम? अब देखना हजर आ जाएगा तुम्हारी शिकायत लेकर, फिर तुम फौरन फौरन छप जाती हो। अगर बात हो तो इसका भी मुकाबला किया करो। अरे माम छोड़ दो, पक्का अब नहीं करेगी अपन। नवाल ने भी छोड़ दिया था इसका कान, जबकि नशल कान सहलाते हुए अपनी चिकनी मादर मिल्लत को देख रही थी।
मादर मिल्लत अब अपन को तो कहती हो ना करो वर खुद जो करती थी ना सब बताया है अपन को बाबा ने कैसे आप इनको तंग करती थी। और बाबा रोज जो सुपर वुमेन की story अपन लोगों को सुनाते हैं ना अपन जानती है वो आप ही हो। नशल कमरे की तरफ भागते हुए हाँक लगाई थी वर जाते ही कमरा बंद कर लिया था, क्योंकि उसे पता था अब इसकी मादर मिल्लत की जूती ने यहां तक इसका पीछा करना है। जबकि नवाल पीछे दीशाब को सो सलवातें सुनाती एहसान को अमान के साथ कमरे में भेजकर खुद फिर से खाना बनाने लगी। आज एक एक हफ्ते बाद दीशाब ने घर आना था। नवाल तो तंग आ गई थी दीशाब की इस जाब से। कितने कितने दिन वो खुद तो घर से बाहर रहता, जबकि इसके पीछे ये तीनों इसके नाक में दम कर देते। नशल और अमान दोनों सात सात साला जड़वा थे, लेकिन आदत दोनों की मैं जमीन आसमान का फर्क था। अमान समझदार, मासूम और कम गो बच्चा था, जबकि नशल तो नवाल से भी चार कदम उगे थी। निहायत ही जिद्दी हो गई थी वो, और सबसे ज्यादा नवाल को जिस बात पर गुस्सा आता था वो उसके बोलने का स्टाइल था। अब नवाल को पता लगा था कि शाजिया बेगम कैसे इसे संभालती थी, और आ सब दीशाब की दी हुई छूट की वजह से हुआ था। इसका मानना था जैसे तुम्हारे लिए मैं हूं वैसे ही हमारी नशल को भी इसका हीरो सुधार देगा। और तो वो बच्ची है, बच्ची बच्ची करके बिगाड़ दिया था उसने। जबकि सबसे छोटा था एहसान जो पांच साल का था। अभी तीनों बहन भाइयों में इत्तेफाक बहुत था और उन सब की लीडर थी नशल। इसने अपना फर्ज समझा हो था कि कोई एक कहेगा या लगाएगा तो वो पांच गन्ना करके देगी इसे, जबकि डरती सिर्फ हजर के गुस्सा से थी। हजर नवाल की दोस्त का बेटा था जो कि यहां आने के बाद बनी थी इसकी फ्रेंड। था तो हजर भी कम गो, लेकिन नशल की हरकत इसके गुस्से को हुआ दे जाती थी। नवाल अभी काम कर रही थी कि अचानक किसी ने इसे पीछे से एक हक किया था। वो एकदम से डरी थी और दीशाब को देखकर मुन बना गई। क्या हुआ, अब क्या कर दिया मेरी रानी ने जो तुम यूं मुंह फैला कर काम कर रही हो? दीशाब ने इसके बाल सरकाती हुए अपनी ठोड़ी नवाल के कंधे पर रखते अपनी बेटी की शरारत के बारे में दरियाफ्त करना चाहा था। तुम्हारी बेटी आज फिर हजर के छोटे भाई को पेट कर आई है, है हजर हमेशा की तरह आता ही होगा माज लेकर मुझे नशल का कारनामा दिखाने। वो तुम इतना परेशान क्यों होती हो, बच्चे ही तो हैन हो जाएंगे सही। वैसे मैं क्या सोच रहा था, अगर नशल की एक और बहन आ जाए तो इसका ध्यान बाहर जाएगा ही नहीं। तो क्या कहती हो फिर मेरी चिकनी हो जाए एक और। अब अपना बहुत ही बेशर्म तो पहले ही थे, अब बदतमीज भी हो गए हैं। अभी वो कुछ करता ही कि बाहर से बच्चों के रोने की आवाज सुनकर नवाल ने मुस्कुरा कर इसकी तरफ देखा था। जाए पहले जाकर इनको तो संभाल ले, फिर और भी कर लेंगे। दीशाब भागते हुए अपने जिगर के टुकड़ों के पास गया था।
जबकि इसके इस तरह भागने पर नवाल का जिंदगी से भरपूर कहकहा गूंजा था किचन में, और इस खुशहाल फैमिली को देखकर किस्मत भी मुस्कुराई थी। अगर आपको novel पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।